कपास उत्पादक किसानों के लिए बड़ी खुस खबरी कपास का इस साल मिलेगा आधिक दाम वेस्विक बजार में बढ़ी कीमत 7 साल बाद देखी गई इतनी तेजी वेस्विक बजार में रूई वैसरकी के दामों में तेजी के कारण इस सीजन में कपास उत्पादक किसानों की गारंटी मुले से अधिक दाम मिलने की संभावना है जिसे किसानों को बड़ी रहत मिलेगी फिलाल पंजाब में इस सीजन का कपास आना शुरू हुआ है जिससे गारंटी मुले से अधिक दाम मिल रहे हैं जिले में कपास का उतपादन बड़े प्यमाने पर दिगिया जाता है प्रंतु बोंड इली के परकोप के चलते बीते तीन वर्सों में कपास की उतपादन पर बुरा असर हुआ गतवरस, खरीफ, सोयाबीन वे कपास की दोनों परमुख फसल इलियों की चपेट में आने से उमीद से भी कम उतपादन रहा था तो वहीं इस साल कपास का छेतरफल भी गटा है, एक किलो रुई का दाम 165 रुपए, वर्तमान में विशो बजार में एक पाउंड यानि आदा किलो रुई का भाव एक डोलर दो सेंट तक जा पहुंचा है इसका मतलब एक किलो रुई को 165 रुपए किलो का दाम मिल रहा है साथ वर्स के बाद कपास के दामों में इस वर्स अच्छी तेजी देखने को मिली, साथ वर्स प्रो कपास के दाम 70 से 80 सेंट तक थे तो वहीं कोटन की CCI खरीद करना भी जुरूरी, वैस्विक स्तरपर कपास के दामों में तेजी है, फिलाल पंजाब में कपास आना पुरारंब हुआ है देश के अन्य इसों में भी कपास अगले महीने से आना शुरू हो जाएगा, किन्तु कपास की आवक बढ़ने पर रपारी दाम जिरा सकते हैं जिसे सरकार ने CCI के मादयम से खरीद करना आवशक है, कपास में आयो ही तेजी, करशी कानून का कारण नहीं है, वैस्विक बजार में तेजी आने का कारण है सोयाबीन वैसरकी के भाव में तेजी का आशर भी कोटन की कीमतों पर फड़ेगा, जिसके चलते इस साल कोटन किसानों को MSP से अधिक प्राइज मिलने वाला है, जो की किसानों के लिए एक बड़ी खुस खबरी और रहत की खबर है